नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में। आज मेरे पास है Toyota Glanza V वेरिएंट रहने वाला है और ये AMT में अवेलेबल है। तो ये गाड़ी का हम आज वॉक अराउंड रिव्यू करने वाले हैं। ओके, इसका कंपटीशन में आने वाली है अल्ट्रॉज, आई ट्वेंटी, Baleno ऐसी गाड़ियाँ। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो, और आगे जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, इंस्टा पेज को भी फॉलो जरूर कर लेना। तो दोस्तों this is Toyota Glanza V AMT। अब आ, हमारा डॉगी है खड़ा है, ओके इग्नोर कर लेना। तो ये इसका फ्रंट प्रोफाइल, सबसे पहले तो Baleno से अच्छा इसका फ्रंट प्रोफाइल लगता है बिकॉज टोयोटा के आपको इसमें सिग्नेचर ग्रिल मिलती है और जो लोअर कार्बन फिनिश आपको बम्पर है वो इसको खूबसूरत बना देता है। नीचे आपको फॉग लैंप्स मिलेंगे मिलेंगे एलईडी में, आइस क्यूब शेप में, आपको हैलोजन में इंडिकेटर, प्रोजेक्टर में आपको यहाँ पे हेडलाइट सेटअप देखने को मिलेगा व्हाइट में, एलईडी आपको डीआरएल यहाँ देखने को मिलने वाली है। And follow me home, lead me to vehicle के साथ ये आ जाता है। यहाँ पे देख लेना 360 डिग्री का फ्रंट कैमरा, टोयोटा का लोगो। तो एग्रेसिव लुक मुझे Toyota Glanza का लगता है कंपेयर टू Baleno. और मैं देखो गाड़ी कहाँ लेके आया हूँ, क्योंकि इसका 170 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, तो आप गड्ढे के रास्ते में चला सकते हैं। ओके, एज सच इतना ग्राउंड क्लियरेंस का इशू नहीं है because you get 170 mm। तो डायमंड कट में आपको अलॉयज देखने को मिलेंगे, आगे आपको डिस्क ब्रेक मिलने वाले हैं। ORVM के ऊपर आपको एलईडी इंडिकेटर और 360 डिग्री कैमरा आपको यहाँ देखने को मिलने वाला है। रिक्वेस्ट सेंसर का बटन आप यहाँ देख सकते हैं। Lower window garnish, okay, till आपको क्वार्टर पैनल तक मिलने वाली है। डोर हैंडल है दोस्तों वो आपको क्रोम में देखने को मिलने वाले हैं। मैकफर्सन स्ट्रट के सस्पेंशन आगे आपको, पीछे आपको टॉर्जन बीम के सस्पेंशन देखने को मिलने वाला है। सस्पेंशन सेटअप आपको ना हार्ड सॉफ्ट बोल सकते हैं ना हार्ड बोल सकते हैं, परफेक्टली से ट्यून किया गया है। पीछे आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलने वाला है। ऊपर कोई भी आपको रूफ रेल्स नहीं मिलेंगे या आपको पावर एंटीना वहाँ देखने को मिलने वाला है। जो ग्लासेस है दोस्तों, विंडोज है, वो आपको थोड़े ग्रीन टिंटेड देखने को मिलने वाले हैं। तो इसकी जो लेंथ है वो है 3990 mm, विड्थ आपको मिलेगी 1745 mm, हाइट मिलेगी आपको दोस्तों 1500 mm, बूट स्पेस 318 लीटर का, व्हील बेस है 2520 mm का। ओके, इसका ग्रॉस वेट रहने वाला है 1410 केजी का एंड कर्व वेट रहने वाला है 960 केजी का। दोस्तों टर्निंग रेडियस है 4.85 मीटर का। तो ये देख सकते हैं दोस्तों इसके rear profile. Okay, wow amazing, ये तो मुझे बढ़िया लग रहा है rear profile compare to Baleno और Glanza ऑलमोस्ट सेम ही लग रहा है। थोड़ा आपको टेल लाइट डिफरेंट देखने को यहाँ मिलने वाले हैं। ओके, यहाँ पे देख सकते हैं आपको एलईडीज में टेल लाइट्स। ओके, ये रिवर्स लाइट हैलोजन में, देन आपका इंडिकेटर लाइट हैलोजन में, नीचे दो रिफ्लेक्टर्स, दो पार्किंग पीछे के सेंसर्स मिलेंगे।
ओके, लाइसेंस प्लेट के लिए light, camera, then chrome garnish, wiper washer यहाँ पे मिलेगा, डिफॉगर भी है, ठीक है। Then Glanza की बैजिंग, टोयोटा का लोगो, ओके, वी की बैजिंग यानी वी वेरिएंट है। बूट स्पेस, ओके, यहाँ पे भी आपको बटन देखने को मिल जाता है जिसे यूज़ करके आप गाड़ी लॉक अनलॉक कर सकते हैं। ग्रैब हैंडल, पार्सल ट्रे इसमें प्रोवाइड किया गया है दोस्तों। तो 318 लीटर का बूट स्पेस हमें ये गाड़ी में ऑफर किया गया है। ओके, यहाँ पे बूट लाइट भी मिलेगी। ये दोस्तों स्पेयर टायर 185 बाई 65 R15 के steel rims, tool kit, 60-40 split seat है, हेडरेस्ट एडजस्टेबल है। अगर आप इसे फोल्ड करोगे तो टोटल आपको कार्गो एरिया मिलने वाला है यूज़ करने के लिए। यहाँ पे टायर सेक्शन की बात करना रह गया तो 195 बाय 55 R16 inches के आपको एलॉयज मिलेंगे और ये इसका टायर सेक्शन। तो ऐसा कुछ प्रोफाइल निकल के आता है Toyota Glanza का साइड से एंड ये है इसका रियर से। गांव में रहने का दोस्तों मज़ा कुछ और ही है। मेरे पापा देखो कैसे सो गए, ओके, ये मज़ा कुछ अलग ही मिल जाता है दोस्तों। ये है engine bay of Toyota Glanza. Okay, आपको सेम इंजन मिलेगा, 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन, इंसुलेशन प्रोवाइड किया गया है, 88.5 BHP and 113 NM का टॉर्क। माइलेज की बात करेंगे 22.94 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज हमें AMT में देखने को मिलेगा because this is 5 speed automated transmission. Okay, तो AMT known for mileage because pre defined gear and clutch इसमें रहता है, तो आपको कुछ मशक्क़त करने नहीं बनती और उस AMT को इस तरह से बनाया जाता है कि उसमें आपको माइलेज ज़्यादा मिल जाए। ओके, तो ये है सिनारियो। 4 सिलेंडर आपको ये इंजन देखने को मिलने वाला है, रिफाइंड, साइलेंट एंड रिलायबल ये इंजन रहता है। और इसके अंदर जाने के लिए हमें इस तरह से कुछ स्मार्ट की देखने को मिलने वाली। ओके, सेम ही है मारुति Baleno की और इसकी, सिर्फ पीछे आपको टोयोटा का लोगो मिलेगा। लॉक करने के लिए बटन, अनलॉक करने के लिए बटन। ओके, बेसिकली ये है डबल साउंड, सिंगल साउंड। और और एक खासियत क्या है, इसका साउंड आप बंद भी कर सकते हैं, अंदर सेटिंग है। और दोस्तों इसमें आपको ट्रिगर अलार्म भी देखने को मिलेगा, यानी अगर कोई इसे छूने की कोशिश करता है तो उस केस में गाड़ी बजर बजने लगता है, गाड़ी चिल्लाने लगती है। अंदर जाते हैं, रिक्वेस्ट सेंसर का जो बटन है दोस्तों दोनों तरफ है, यानी यहाँ भी है और वो साइड में भी है। ओके, तो ये है ड्राइवर साइड का डोर। डुअल टोन में आपको इंटीरियर देखने को मिलेगा। ओके, ये सॉफ्ट है, ये सॉफ्ट है। ओके, बाकी देख सकते हैं मिरर एडजस्ट करने के लिए, यानी दोनों एडजस्टमेंट है, फोल्डेबल एंड आप इसे एडजस्टमेंट इलेक्ट्रिकली कर सकते हैं। Lock unlock button, window lock के लिए बटन, तीन पावर विंडोज के बटन। ड्राइवर साइड जो विंडो है that is one touch down one touch up, यानी ऑटोमेटिक है विद एंटी पिंच के साथ। ये देख सकते हैं डाउन विद एंटी पिंच के साथ, ये देखिए पीछे चली गई। तो ये खासियत है। क्रोम में door handles, speaker, 1 litre bottle की जगह, पियानो ब्लैक फिनिश में ये देख सकते हैं यहाँ पे।
ओके, बाकी नीचे स्पेस मिल जाएगी। तो ऐसा कुछ डोर निकल के आता है ड्राइवर साइड का। ये है fabric seats, okay, black and beige colour में हाइट एडजस्टेबल सीट्स है ये। एंगल आगे पीछे आप कर सकते हैं, एंगल एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी सीट्स है ना बहुत ही कुछ नहीं है। Okay, even though it's a fabric comfortable है, हेडरेस्ट बहुत बड़े हैं तो रियली गुड थिंग। ओके, बाकी अगर बात करेंगे यहाँ पे तो आपको ब्रेक पेडल, एक्सीलेटर पेडल और डेड पेडल देखने को मिलने वाला है। आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन, हेडलैम्प लेवल करने के लिए स्विचेस, 360 डिग्री कैमरे का view, okay, H U D, heads up display, उसके settings and buttons, traction control off यानी और ई एस पी बंद करने के लिए ऑफ, पुश स्टार्ट का बटन, ओके, ये इसका स्टीयरिंग। अंदर बैठ के बात करते हैं कंप्लीट इसके इंफॉर्मेशन। दोस्तों ये इसका interior, okay, black and beige colour में इंटीरियर मिल जाएगा। और ये जो पार्ट है that is piano black finish. अब यहाँ पे वैनिटी मिरर, यस, यहाँ पे टिकट होल्डर नहीं, वैनिटी मिरर ही दिया गया है विथ इल्यूमिनेशन। वाव, यहाँ पे भी इल्यूमिनेशन होगा, इल्यूमिनेशन प्रोवाइड किया है, गुड थिंग। ओके, हैलोजन में lights, roof lights, automatic I R V मिल जाएगा, glove box, okay, decent size है। बाकी ये एसी वेंट देख सकते हैं, सिल्वर फिनिश एसी वेंट्स के ऊपर हैजार्ड का बटन। ओके, देन यहाँ पे ऑटोमेटिक एसी, ट्वेल्व का power socket, USB connectivity, no wireless charger, दो कप होल्डर्स, AMT का gear knob, okay, R N D N M manual में भी आप इसे चला सकते हैं। हैंड ब्रेक, आर्मरेस्ट, आर्मरेस्ट के अंदर स्पेस मिल जाएगी डिसेंट। ये को ड्राइवर साइड डोर, ये 360 डिग्री का कैमरा, ओके, रियर का आप देख सकते हैं इसमें व्यू, 9 इंच की touch screen and all new smart play cast audio touch screen. इसमें Android Auto Apple car play support किया जाएगा। Hey Siri, hello Google compatible है। देन आपको ओ टी ए अपडेट इसमें मिलने वाले हैं। है टोयोटा प्रीमियम साउंड सिस्टम यानी अर्कमाइज साउंड सिस्टम इसमें देखने को मिलने वाली है। दो ट्विटर, चार स्पीकर इसमें प्रोवाइड किए गए हैं। तो ये देखिए ग्रिड लाइन एंड गाइडलाइंस का रिवर्स का कैमरा क्वालिटी की कैमरा, रिवर्स कैमरा क्वालिटी ठीक ठाक है और 360 डिग्री का व्यू क्वालिटी अमेजिंग है, नेक्स्ट लेवल आपको इसमें मिलने वाली है। यहाँ कुछ नीचे आपको टच मिल जाएंगे और वॉइस कमांड का भी इसमें आपको फीचर देखने को मिलने वाला है। ये इसका D cut leather wrap steering, lower में आपको ये पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाएगी, टोयोटा का बीच में लोगो, यहाँ पे वॉल्यूम यानी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के switches, volume up down mode, okay, and mute करने के लिए option, call receive, call drop, voice command का बटन, क्रूज कंट्रोल के स्विचेस राइट साइड में। ओके, तो ये leather wrap steering, D cut steering मिल जाएगा। लेफ्ट साइड में wiper controls rear and front दोनों के। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक हेडलाइट्स, ये इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर।
ओके, इस तरह से है खूबसूरत से दिखने वाला इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। राइट साइड में स्पीडोमीटर, लेफ्ट साइड में आरपीएम मीटर, उसके नीचे आप यहाँ टेम्परेचर गॉज देख सकते हैं, नीचे यहाँ पे फ्यूल इंडिकेटर देख सकते हैं एंड बीच में आपको छोटी सी एम I D screen, बहुत सारे वार्निंग लाइट्स है। Okay, battery, engine check light, coolant light, hand brake light, then यहाँ पे आप देख सकते हैं सीट बेल्ट लाइट। ओके, छोटी सी बीच में एम I D screen, इसमें एवरेज फ्यूल इकोनॉमी रेंज पता चलने वाली है। रेंज इसकी है ना करंट माइलेज के ऊपर ये दिखा देती है, याद रखिए। देन ये सब देख सकते हैं इंस्टेंट माइलेज के driving time, idle start stop, okay, कितना आपने फ्यूल सेव किया, ओके, वॉच एंड आपका जो टाइम है एंड डेट है वो ये देख सकते हैं, motion, okay, torque and power की इंफॉर्मेशन, एक्सेलरेशन ब्रेक की इंफॉर्मेशन, ओके, देन यहाँ पे 25 डिग्री यानी आपका आउटसाइड टेम्परेचर दिखा रहा है, 13.25 वॉच है, नीचे है बी ट्रिप, ओके, यहाँ पे देख सकते हैं टोटल किलोमीटर, ए ट्रिप और आर मीन्स ये गियर इंडिकेटर है। ओके, तो इस तरह से आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा, एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। दोस्तों इसमें हेड अप डिस्प्ले मिल जाएगा और यहाँ पे आपको स्विच दिया गया है उसे यूज़ करने के लिए, ये देख सकते हैं। ओके, स्टार्टिंग, हेलो, तो क्या कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी, लेट्स सी, फोकस हो जा भाई। हाँ, तो माइलेज आपको यहाँ पे शो किया जाएगा। देन उसके साथ साथ क्या है, पोजीशन, ये पोजीशन आप मतलब आपके हाइट की पोजीशन है ना, हाँ, जैसे सीट आपने एडजस्ट की उस तरह से आप इसकी पोजीशन कर सकते हैं। तो मोस्टली जीरो पे रख देना। ओके, ब्राइटनेस क्या चाहिए वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा इंफॉर्मेशन। देन इसमें आपको आरपीएम पता चलने वाला है, total kilometre and time and speed, gear indicator, ये भी इंफॉर्मेशन शायद इसमें गूगल का और इसमें नोटिफिकेशन नहीं मिलता। ओके, मैप को नोटिफिकेशन नहीं मिलता, वो भी मिलना चाहिए था, नॉट मैप का नोटिफिकेशन आपको इसमें एम I D में मिल जाता है। दोस्तों बात करेंगे सीट्स के बारे में, तो एडजस्टेबल हेडरेस्ट है और अच्छे खासे बड़े हैं सीट्स, अच्छे खासे होल्ड कर रहे हैं, शोल्डर सपोर्ट भी ठीक ठाक है, लंबार सपोर्ट अच्छा है इसमें, सीट्स कंफर्टेबल है even though it's a fabric one, but मुझे तो कंफर्टेबल ये लग रहे हैं। ओके, तो सीट्स के मामले में कोई प्रॉब्लम नहीं, परफेक्टली इसे मैं थम्स अप देने वाला हूँ एटलीस्ट ड्राइवर का। पीछे जाएंगे, पीछे हमें क्या कुछ मिलता है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों इतना डोर ओपनिंग आपको मिल जाएगा, चाइल्ड सेफ्टी लॉक है, ये यहाँ भी, भी आपको सॉफ्ट टच मिल जाएगा। सेकेंड डोर की यहाँ मिल जाता है, बाकी यहाँ पावर विंडोज का button, silicone door handle, speaker, one litre bottle की जगह, तो ड्यूअल टोन में मिल जाएगा। ये इसके सीट्स सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स है दोस्तों। ओके, इसे आप चाहे तो नीचे भी ये देख सकते हैं, ये सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स इसमें मिलने वाले हैं, तो आप बूट पे एक्सेस यहाँ से करवा सकते हैं। Child safety mounts and anchors आपको इसमें मिलने वाले हैं। मैंने already child safety seat install की मेरे बेबी के लिए। पीछे दो AC vents, USB C type A type दोनों चार्जिंग का ऑप्शन। ये फास्ट चार्जिंग है दोस्तों। थाई सपोर्ट देखना, नी रूम लेग रूम देखना। Okay, reading lamp, okay, pocket मिल जाएगा आपको को ड्राइवर साइड में। हुक्स भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। एडजस्टेबल हेडरेस्ट है, फैब्रिक सीट्स है, कोई भी इसमें आर्मरेस्ट नहीं प्रोवाइड किया गया। तो मैं इस तरह से बैठा हूँ। ग्रैब हैंडल है, ओके, हैंगर हुक मिल जाएगा। क्वार्टर पैनल का गैस है, <laughs> क्वार्टर पैनल का ग्लास है, तो कॉस्ट्रोफोबिक आपको इसमें नहीं लगता। विंडोज टिंटेड है, ग्रीन शेड में थोड़े टिंटेड है, तो यूवी रेज प्रोटेक्शन आपको यहाँ इसमें मिलने वाला है। विंडोज़ भी बड़े हैं, तो पीछे से गाड़ी डेफिनेटली आपको रूमी लगती है और बड़ी भी लगती है। एक डुअल टोन का वही एक बेनिफिट रहता है। बाकी बा, मुझे आर्मरेस्ट दिया होता तो और इसको मैं अच्छा मार्क देता। बाकी सीट्स के मामले में कोई प्रॉब्लम नहीं। हेडरेस्ट देते हैं ना वो अच्छा रहता है, क्योंकि क्या है ना, जिसकी हाइट मोर देन फाइव एट है, फाइव टेन है ना, उनके लिए ऐसा लगता नहीं ऐसा बैठना पड़ता है। तो हेडरेस्ट होना तो कंफर्टेबल एंड कन्वीन कंफर्टेबल आप जर्नी डेफिनेटली कर सकते हैं। ओके, तो ये Glanza का रियर सीट्स, मैं इसको टेन आउट ऑफ एट मार्क्स दूंगा। दो मार्क्स काटे आर्मरेस्ट के लिए, बहुत मैटर करता है। इसमें ABS, brake assist, central locking, child safety locks, six airbags, engine immobiliser, electronic stability control, जो उसका मैंने आपको स्विच ऑलरेडी दिखाया था, idle start stop, curtain airbags, vehicle safety, tow alert, find my car, valet profile, service connect, wealth, health and malfunction indicator, anti pinch window, speed alert, speed sensing, auto door lock, isofix child seat mounts, head up display, hill assist, 360 degree view camera, इतने सारे सेफ्टी फीचर हमें इसमें देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों Glanza है वो blue, grey, silver, cafe white और रेड, इतने सारे कलर ऑप्शन में है देखने को मिलने वाली। कोई भी डुअल टोन का ऑप्शन इसमें नहीं है। तो दोस्तों ये है Toyota Glanza V complete walk around review आपने देखा। दो चीज़ की मुझे इसमें सिर्फ कमी लगती है, वो है वायरलेस चार्जर और दूसरा है सनरूफ। ये दो चीज़ें कमी है, बाकी आपको भर भर के फीचर्स इसमें मिलने वाले हैं। हेडलाइट्स तो अमेजिंग है, ये पर्टिकुलर आप टोयोटा की बात करेंगे। तो कंप्लीट वॉक अराउंड रिव्यू था। लाइक ज़रूर कर लेना, ओके, कमेंट भी ज़रूर कर लेना अगर कुछ अपने मन में क्वेरीज है। शेयर एंड सब्सक्राइब, अपने दोस्तों शेयर करना, उनको बोलना सब्सक्राइब करना, क्योंकि बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आते रहते हैं। Toyota Glanza के ढेर सारे वीडियोस आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो यही एक छोटा वीडियो था आपके लिए। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।